नमस्कार दोस्तों तो कैसे आप सब दोस्तों आपके अपने सफर तक पर दोस्तों तो आज जो है आज का वीडियो जो है जो भी government employee है उनके लिए काफी useful होने वाला है कि दोस्तों जो भी सरकारी करमचारी है उनको आज नहीं तो कल यह five days working वाला जो है यह benefit मिलने वाला है जो banking employee है दोस्तों उनके लिए तो यह अभी आ गया है notice आ गया है कि उनको जल्दी five days जो है आपको वर्क करना होगा अभी generally उनको first and third Saturday जो है मन्त का उसमें उनको काम करना होता है बांकि तो Saturday जो है उनका offer आता है लेकिन आप fully Saturday Sunday जो है ओ दोनों off रहेगा उनका तो यह चीजे जो में जल्दी यह applicable होने वाला है जिसमें कि उन्होंने government of India से एक memorandum भी उसका जो all India bank association जो है उन्होंने sign किया है कि जिसमें कि five days working के लिए उन्होंने request की है और साथ में उन्होंने reference भी डाला है कि LIC और RBA में जिस तरीके से five days working होता है तो उसी तरीके से जिसने भी PSU जितने private और public दोनों sector bank में जो है five days working की मांग किया है उन्होंने bank association वाला और जो bank union है इन दोनों के बीच में भी समझाता हुआ है और साथ में ही उन्होंने एक settlement भी हुआ है जिसके तहत जो भी bank employee है उन्हें 17% increment मिलने का भी यह है कि जल्दी उनको 17% increment भी दिया जाएगा यह उन्हो को settlement होता है जिसके तहत उन्हों का wage जो है जो उनका बेतन जो है उसमें बढ़ोतरी होती है तो इस settlement के तहत उनको 17% increment मिलने का पूरा पूरी यह है चांसे से और यह चीज अगर banking sector में होती है तो साथ में साथ में railway employee के लिए भी यह अच्छी news होगी क्योंकि साथ में उन्हों सेक्टर में भी यह five days working जो है हो सकता है कि जल्द से जल्द इसको railway में भी applicable कर दिया चाहे तो यह सारी जो information थी आप लोगों को कैसी लगी दोस्तों वीडियो को like, subscribe और share जरूर करें और comment box में बताए अगर आप किसी बीसे इस particular topic पर information चाहते है तो thank you दोस्तों, bye